इस्ट्रावेरी खेती की हर्वेस्टिंग शुरू हो चुकी है आप देख रहे हैं जैसे की पीछे लोग इस्ट्रावेरी की हर्वेस्टिंग कर रहे हैं और इसके बारे में आज हम इस्ट्रावेरी की खेती के बारे में जानेंगे कि जो इनको अब तक रैड मिला है हमारे कर दो कर दो कर है कि इनको इस्टवेरी की एक खेति लिए और ल में जाौत हैं तो जानते हैं से जो एन्हों ने इस्टवेरी की बिक्री की थी वह अब तक कहां की थी और जो इनको तो रैड मिला है वो कौन सा रिट मिला है जी हमने जो इसको फिर शुरुबात कि यह तो पहले तो आड़ सो में भी किए जिक साथ सो में आपको पृपपर यह किस महिने में उसके बाद पिर शञों के बाद फिर 700 भी शेशों भी कि फिर घरते घरते जिस समय तो 200 कि 250 रुपप यानि कि यह जो वर्तमान में महीना चल ला है फरवरी और इसमें जो इनका एक ट्रे की कीमत है वो करीब 200 से 250 रुपे के हिसाथ से बिक्री हो रही है सर बेचने के लिए आपको सबसे पहले जो मंडी का सहरा लेना पड़ता होगा चुकि आपके पास ज्यादा मात्रा में निकल नव गोरकपूर नेपाल आदमंडियों में बेचते हैं सर जो इस्टावेरी आप वहां तक पहुंचाते हैं तो सर इसके लिए आपको अपनी ब्रांडिंग वगएरा की है तो कैसे आप अपनी पहचान होती है और वहां पर आपको जो इसका रैड मिलता है जैसे आपने बा करी तीन प्लाट है पांच एकड़ में और इसमें जो हर्वेस्टिंग रूजाना की होती है अगर देखा जाए तो पंद्रा सो सरी लेकर और दो हजार ट्रेप्रती दिन के हिसाफ से इनकी हर्वेस्टिंग होती है और इनको बेचने के लिए मंडी जाना पड़ता है जैसा क सब्सक्राइब ना इस तर्शoga आपके लगते हैं अच्यां इसके बाद में सर अपने हाथ से करते हैं कैसे कर अधिए अफने डिबा में आती है उसको पैकिंग करके बेचते हैं हमारे साथ ये किसां थे सुनिलकुबार वर्मा जी जिन्हों ने इष्टा वेरी की खेती की थ साथ यह करीब दो महीने से मंडी भी बेज रहे हैं तो अगर इस्टावेरी की खेती किसान भाई अपने नहीं देखी है तो इसकी जितनी भी वीडियो की लिंक है आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी वहां पर जाकर आप सारी वीडियो देख सकते हैं फिर कभी मिलते हैं एक नए कंटेंट पर तब तक के लिए नमस्कार जाहिएंगा